Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. तो आज के Daily Current Affairs की सीरीज में हम लोग 3 January 2023 के Current Affairs को देखेंगे और वीडियो में एंड तक बने रहे। वीडियो के एंड में हम लोग 2 January 2023 के Current Affairs का रिवीजन करेंगे, जो कि आपको आने वाले सभी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो चलिए देखते हैं आज का Current Affairs. क्वेश्चन है पहला कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 3 January 2023 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन कहां करेंगे? आंसर है ऑप्शन ए, राष्ट्रसंत तुकड़ोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय में। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 3 January 2023 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन नागपुर के राष्ट्रसंत तुकड़ोजी महाराज विश्वविद्यालय में करेंगे। भारत विज्ञान कांग्रेस का पहला अधिवेशन 1914 ईस्वी में कलकत्ता में आयोजित किया गया था। पोखरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस देश में स्थित है? आंसर है ऑप्शन सी, नेपाल में। पोखरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नेपाल में स्थित है। पोखरा मध्य नेपाल का एक पर्यटन स्थल है। इस हवाई अड्डे का उद्घाटन नेपाल के प्रधानमंत्री प्रचंड द्वारा 1 January 2023 में किया गया। एनसीसी का गणतंत्र दिवस शिविर 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? आंसर है ऑप्शन बी, दिल्ली कैंट में। राष्ट्रीय कैडेट कोर गणतंत्र दिवस शिविर 2023 2 January 2023 को Cariappa parade ground Delhi cantt में शुरू हुआ। इस शिविर में सभी 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेशों से 710 लड़कियों सहित कुल 2155 कैडेटों को शामिल किया गया है, जो लगभग एक महीने चलने वाले इस शिविर में भाग ले रहे हैं। इस शिविर का समापन 28 January को प्रधानमंत्री की रैली के साथ होगा। निम्नलिखित में से किसने तीसरी बार ब्राजील के उनचालीसवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली? आंसर है option C, Luiz Inacio Lula da Silva. Luiz Inacio Lula da Silva ने ब्राजील के उनचालीसवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। सत्तर सतहत्तर वर्षीय लूला ने अक्टूबर में जायर बोल्सोनारो को कड़े संघर्ष में हराकर तीसरी बार राष्ट्रपति पद का चुनाव जीता था। इससे पहले उन्होंने भ्रष्टाचार के आरोप में डेढ़ वर्ष की सजा मिली थी। Luiz Inacio Lula da Silva Workers Party के संस्थापक सदस्य हैं तथा इसे 2006 में जवाहरलाल नेहरू पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। पुस्तक प्रयोगधर्मी विकास शिल्पी नीतीश कुमार का विषय वस्तु केंद्रित है।
आंसर है ऑप्शन सी, इस पुस्तक में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा किए गए रचनात्मक कार्यों को प्रस्तुत किया गया है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को एक अन्य मार्ग स्थित संकल्प में उन पर केंद्रित पुस्तक प्रयोगधर्मी विकास शिल्पी नीतीश कुमार को संपादक कुमार वरुण द्वारा भेजी गई। इस पुस्तक में नीतीश कुमार के द्वारा बिहार के विकास में किए गए कार्यों का दस्तावेज है। वाणी प्रकाशन द्वारा प्रकाशित इस पुस्तक में मुख्यमंत्री द्वारा किए गए रचनात्मक कार्यों को प्रस्तुत किया गया है। पशुओं के लिए भारत का पहले in, in vitro fertilization mobile unit की शुरुआत किस राज्य में की गई है? आंसर है ऑप्शन सी, गुजरात में। देश में पशुओं के इन विट्रो फर्टिलाइजेशन आईवीएफ के लिए पहली चलित लैब का लोकार्पण गुजरात के अमरेली में किया गया। इसके जरिए उत्तम नस्ल की साहिवाल गायों के साथ ही अन्य नस्लों के पशुओं के प्रजनन को बढ़ावा दिया जाएगा। यह पशुओं के लिए देश की पहली आईवीएफ वैन है। विरासत भारत की हाथ से बुनी 75 साड़ियों का उत्सव साड़ी महोत्सव का दूसरा चरण 3 जनवरी 2023 को कहां आयोजित किया जाएगा? आंसर है ऑप्शन बी, हथकरघा हाट जनपथ, नई दिल्ली। विरासत भारत की हाथ से बुनी 75 साड़ियों का उत्सव साड़ी महोत्सव का दूसरा चरण 3 से 17 जनवरी 2023 तक हथकरघा हाट जनपथ नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। इस उत्सव का आयोजन कपड़ा मंत्रालय द्वारा किया जा रहा है। इसका पहला चरण 16 दिसंबर 2022 से शुरू होकर 30 दिसंबर 2022 को संपन्न हुआ। इस कार्यक्रम का उद्घाटन माननीय वित्त मंत्री श्रीमली, सॉरी, श्रीमती निर्मला सीतारमन द्वारा किया गया था। बिहार का दूसरा तारामंडल कहाँ बनाया गया है? आंसर है ऑप्शन ए, दरभंगा में। बिहार का दूसरा तारामंडल 164 करोड़ की लागत से दरभंगा में तैयार किया गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार 12 जनवरी 2023 को उत्तर बिहार के इस पहले तारामंडल का उद्घाटन करेंगे। इसे अमेरिकी वास्तुकार की परिकल्पना से तैयार किया गया है, जो पूरी तरह से सौर ऊर्जा से परिचालित किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बिहार के किस व्यक्ति को 2024 लोकसभा चुनाव से पहले मतदाता जागरूकता अभियान का आइकॉन बनाया है? आंसर है ऑप्शन बी, मैथिली ठाकुर को। लोक गायिका मैथिली ठाकुर को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अपना आइकॉन बनाया है। 2024 लोकसभा चुनाव से पहले मैथिली ठाकुर बिहार में मतदाता जागरूकता अभियान चलाएगी। नवंबर 2022 में बिहार राज्य खादी ग्रामोद्योग बोर्ड ने बिहार खादी के लिए मैथिली ठाकुर को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। निम्नलिखित में से कौन भारत के 78वें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं?
आंसर है ऑप्शन डी कौस्तव चटर्जी। पश्चिम बंगाल के 19 वर्षीय कौस्तव चटर्जी भारत के 78वें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। उन्होंने यह उपलब्धि एमपीएल उनसठवीं राष्ट्रीय सीनियर शतरंज चैंपियनशिप के दौरान नई दिल्ली में हासिल की है। भारत का पहला अंडर वाटर मेट्रो की शुरुआत किस राज्य में की जा रही है? आंसर है ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल में। देश का पहला अंडर वाटर मेट्रो की शुरुआत पश्चिम बंगाल में की जा रही है। कोलकाता में मेट्रो के ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर के तहत हुगली नदी में पानी के अंदर भारत की पहली अंडर वाटर सुरंग बनाई जा रही है। इस कॉरिडोर में दिसंबर 2023 में ट्रेनों का संचालन शुरू होने के आसार हैं। सर्वोच्च प्रवासी सम्मान प्रवासी भारतीय सम्मान 2023 से कितने लोगों को सम्मानित किया जाएगा? आंसर है ऑप्शन सी 27 लोगों को। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मध्य प्रदेश के इंदौर में प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के दौरान 27 लोगों को प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार प्रदान करेंगी। यह सम्मेलन 8 से 10 जनवरी तक आयोजित होगा। यह पुरस्कार प्रवासी भारतीयों को दिया जाने वाला सर्व, सर्वोच्च सम्मान है। केंद्र सरकार निम्नलिखित में से किसके बीच इलेक्ट्रिक हाईवे बनाने की तैयारी कर रहे हैं? आंसर है ऑप्शन ए दिल्ली से जयपुर। इलेक्ट्रिक हाईवे एक ऐसा हाईवे होता है जिस पर सभी इलेक्ट्रिक वाहन ही चलते हैं। ट्रेन की तरह इस हाईवे पर चलने वाले वाहनों को तारों से बिजली मिलेगी और यही बिजली इन वाहनों के लिए ईंधन का काम करेगी। केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने राजस्थान के दौसा में इसकी घोषणा की थी। स्वीडन 2018 में पहला ई हाईवे यानी कि इलेक्ट्रिक हाईवे शुरू किया था। स्वीडन के बाद जर्मनी ने 2019 में इलेक्ट्रिक हाईवे की शुरुआत की। तो अब हम लोग रिवीजन करते हैं फटाफट से 2 दिसंबर 2023 के Current Affairs को। 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2023 का विषय क्या है? तो महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। 108वीं भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन भारतीय विज्ञान कांग्रेस संघ द्वारा 3 से 7 जनवरी 2023 को नागपुर में किया जाएगा। नेक्स्ट है कि 1 जनवरी 2023 को निम्नलिखित में से किस वर्ष की शुरुआत हुई? तो अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष की। निम्नलिखित में से किसने 1 जनवरी 2023 को भारतीय वायुसेना की पश्चिमी कमान का कार्यभार ग्रहण किया? तो एयर मार्शल पंकज मोहन सिन्हा ने। निम्नलिखित में से किसने 1 जनवरी 2023 को रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ का पदभार ग्रहण किया? तो अनिल कुमार लाहोटी। वामपंथी नेता लुइज इनासियो लूला डा सिल्वा ने किस देश के राष्ट्रपति पद की शपथ ली? तो ब्राजील के।
वासेनर समझौता के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो ये भारत जो है 1 जनवरी 2023 से वासेनर समझौते के पूर्ण सत्र का अध्यक्ष बन गया है। इस समझौते में 42 देश शामिल हैं। भारत वासेनर समझौते में दिसंबर 2017 में बयालीसवें सदस्य के रूप में शामिल हुआ था। नेक्स्ट है कि भारत और पाकिस्तान ने 1 जनवरी 2023 को परमाणु संयंत्र आक्रमण निषेध समझौते के तहत कौन से परमाणु संयंत्रों की सूची साझा की? तो बत्तीसवीं। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य 2021-22 में आरटीआई जवाबदेही में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला राज्य है? तो तमिलनाडु है। भारत में लड़कियों के लिए पहला स्कूल को पुणे के भिड़ेवाड़ा में कब खोला गया था? तो 1 जनवरी 1848 में। तो अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।